कि भीख मांग के खाने वाले कौन जातियां हैं। यह भी पता चल जाएगा कि कौन लोग हैं जो एक कमरे में रहने पर मजबूर हैं, कौन लोग हैं जो उच्च शिक्षा ग्रहण नहीं करते हैं, कौन लोग हैं जो कृषि से अपना जीवन यापन करते हैं। वो मैटर और ई मैटर में कितना अंतर है बताइए। यूपी में सैकड़ों लोग जहरीली शराब पी करके मर जाते हैं, मीडिया खबरें नहीं दिखाता है। गुजरात में ड्राई स्टेट है, वहाँ सैकड़ों की संख्या में मर गया शराब पिए, कोई खबर दिखाया? अरे लू में मार दिए महाराष्ट्र में गृह मंत्री जी की सभा में, अगर दूसरा पार्टी का होता तो बोलता कि तो नरभक्षी मानव है। कि अगर कलकत्ता में कोई पुल गिरता है तो वही एंकर क्या कहता है, और वही जाकर के गुजरात में गिरता है तो वही आज तक का जो जी में था, जो आज तक में आ गया, वही एंकर क्या कहता। देख लीजिएगा, हम इसलिए निर्वस्त्र होने का प्रमाण देते हैं। जाकर के शराब बेचवाता हो, स्कूल में पकड़ा जाता है, बोचहा थाना में कांड दर्ज होता हो, भाजपा का जिला अध्यक्ष पकड़ा जाता है शराब के मामले में। हम लोग कहाँ हैं भाई? ये भाजपा बोलना क्या चाहती है? आने लगे भाजपा भी ताकत था, था सत्ता में था तो काहे ना करवा दिए थे, बड़का हमारी जीत हो गया। भाजपा क्लास होता है क्या? भाजपा सब जो के फेरा में आप लोग पड़े हैं जी, तो कुछ तो कुछ बोलते रहता है।
बिहार में जाति आधारित गणना हो रही है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी अपनी जाति अपने गांव जाकर बताई। हालांकि इसको लेकर कोर्ट में जाति आधारित गणना पर रोक लगाने की बात कही थी, लेकिन कोर्ट ने इस बात से इनकार कर दिया, जाति आधारित गणना होगी। बात करते हैं कि आखिरकार क्यों इस तरीके से जाति आधारित गणना पर जो है बार बार कोर्ट में अपील की जा रही है, आखिरकार इस पर सियासत क्यों हो रहा है?
जब किसी व्यक्ति को लगातार आप दवा खिला रहे हो और सही रोग का पता नहीं चलता है तो फुल बॉडी चेक होता है। तो जाति आधारित जो गणना है ना, ये फुल बॉडी चेक है। जब फुल बॉडी चेक होगा तो पता चल जाएगा कि कौन जाति का कितनी आबादी है, उसकी शैक्षणिक, आर्थिक, सामाजिक स्थिति क्या है। और यह भी पता चल जाएगा कि कौन लोग हैं जो सत्ता की संपदा को, सत्ता की संपत्ति को सिर्फ उपभोग कर रहे हैं, बाकी लोग चुपचाप तमसबीन बैठे हैं। यह भी पता चल जाएगा कि भीख मांग के खाने वाले कौन जातियां हैं। यह भी पता चल जाएगा कि कौन लोग हैं जो एक कमरे में रहने पर मजबूर हैं, कौन लोग हैं जो उच्च शिक्षा ग्रहण नहीं करते हैं, कौन लोग हैं जो कृषि से अपना जीवन यापन करते हैं, कौन लोग हैं जो दिहाड़ी मजदूरी करते हैं। तो इसका हम पड़ताल करने की दिशा में आगे बढ़े हैं। ये सिर्फ नौकरी का मानक नहीं हो सकता। सामाजिक, आर्थिक और शैक्षणिक स्थितियां जब हम जान जाएंगे तो बजट का आकार उस दिशा में हम तय करेंगे।
सवाल ये भी है शक्ति जी कि जिस
लेकिन जहां तक आपने कहा कि बिहार विधानसभा से सर्वसम्मति से सब लोगों ने इसको अम-, कानूनी अमलीजामा पहना चुक दिया है और सब जानता है और सबको पता है, आप लोग को भी पता है, मीडिया वाले को भी पता है कि सबके हित में की जा रही है ये।
सबको पता ही ना है कौन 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 लोग हैं, तो जरा बेहतरी पता चल जाएगा ना कि निचले स्तर पर क्या होता है, क्या स्थिति है। तो एक बार जब सब हो जाएगा तो जरा सबको जानने का, तो देश भर के तो कांग्रेस पार्टी ने भी कहा, देश भर के लोगों ने, हर पॉलिटिकल पार्टी है, तो भाजपा को छोड़ दीजिए, भाजपा अकेले पड़ गई है।
अच्छा, आप लोग उत्तर प्रदेश में हुई घटना को लेकर कह रहे हैं, लेकिन जिस प्रकार से जहरीली शराब से जान गई उसके लिए आप लोग किसी प्रकार की कोई बात नहीं कह रही है, भाजपा कह रही है, उनके लिए आप लोग विधवा विलाप कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के लिए और यहाँ के लिए कुछ नहीं।
भाजपा का एक दिवालियापन है, वो मैटर और ई मैटर में कितना अंतर है बताइए। यूपी में सैकड़ों लोग जहरीली शराब पी करके मर जाते हैं, मीडिया खबरें नहीं दिखाता है। गुजरात में ड्राई स्टेट है, वहाँ सैकड़ों की संख्या में मर गया शराब पिए, कोई खबर दिखाया? अरे लू में मार दिए महाराष्ट्र में गृह मंत्री जी की सभा में, अगर दूसरा पार्टी का होता तो बोलता कि तो नरभक्षी मानव है, हम तो नहीं कह सकते नरभक्षी मानव, ग्यारह लोगों को नरभक्ष माने भक्ष कर गए लोग, खबर चला सांपे सुन गया। सतपाल मलिक जी ने जो सवाल नेशन के सामने रखा, चालीस विधवाओं के उनके आंसुओं का सवाल है, देश के सैनिकों का सवाल है, जवान सिपाहियों का सवाल है, उसके साथ नाइंसाफी हुई। सत्ता का इस्तेमाल इस कदर हुआ, राजनीतिक इस्तेमाल, कि अब सेना भी अछूता नहीं रहा। ये सब बात धीरे धीरे तो खुल ही रहा है ना, लेकिन मीडिया नहीं, इसलिए कि मीडिया पूरी तौर पर भाजपा के लिए निर्वस्त्र हो चुकी है, भाजपा के लिए ही काम कर रही है। देख लीजिए, मेरी बात हो सकती है कड़वी लगे, लेकिन सच है कि अगर कलकत्ता में कोई पुल गिरता है तो वही एंकर क्या कहता है, और वही जाकर के गुजरात में गिरता है तो वही आज तक का जो जी में था, जो आज तक में आ गया, वही एंकर क्या कहता। देख लीजिएगा, हम इसलिए निर्वस्त्र होने का प्रमाण देते हैं। जब लोकतंत्र में जब दर्पण, समाज का दर्पण सिर्फ एक चेहरे को दिखता हो, वो दर्पण दर्पण नहीं है, वो दर्पण नहीं है, वो समाज का दर्पण समाज के लिए कोढ़ है।
तो आप लोग क्यों नहीं जिस प्रकार से मोतिहारी में घटना हुई है उसको लेकर कुछ कह रहे हैं?
हम तो कह रहे हैं ना, बिहार में शराबबंदी लागू, कानून लागू है, सीआरपीसी थ्री जीरो टू लागू है कि नहीं देश के अंदर में, थ्री जीरो सेवन लागू है कि नहीं देश के अंदर में, हत्या होती है कि नहीं होती है पूरे दुनिया में, मारपीट की घटनाएं होता, अटेम्प्ट टू मर्डर होता है कि नहीं पूरी दुनिया के अंदर में। इसका मतलब कानून गलत है क्या?
तो फिर, फिर मुआवजा भी दे रहे हैं आप लोग,
कानून गलत है क्या? है? साजिश के मामले में वन ट्वेंटी बी एक्ट है, कानून है, तो गलत है क्या? साजिश होना बंद हो गया।
तो
हमने मुआवजा मानवीय मूल्यों के स्थापना के लिए, मानव संवेदना के मानक को, जो वेलफेयर स्टेट और वेलफेयर जो कमिटमेंट हमारा है, क्योंकि मैं एक पक्ष को देख रहा हूं कि वो अनैतिक काम कर करके जहरीली शराब पी, पी करके मरा है, और जहरीली शराब पीजिएगा तो मरिएगा नहीं तो मरबे करिएगा।
लेकिन जब उसकी पत्नी, उसकी विधवा औरत और जो बच्चे हैं उसका क्या कसूर है?
सुशील मोदी कह रहे हैं कि सभी लोग जो जेल में हैं शराब पीकर उनको बाहर निकाल देना चाहिए। अब
ये कब बोले हैं ये बेचारा? ये तो अब ना बोल रहे हैं, हम लोग आज से बोल रहे हैं, आपको मालूम नहीं है क्या? सबको पता नहीं है जी कि जीतन मांझी जी, तेजस्वी जी तो कहता ही ना रहे कि जो गरीब गुरबा बंद है उस पर अलग से व्यवस्था होनी चाहिए, उसको होना चाहिए। और बड़े बड़े जो व्यापारी लोग हैं, अवैध शराब के कारोबारी, उसको नकेल कस करके चलो चल संपत्ति को अटैच करना चाहिए। भाजपा का मंत्री का भाई जाकर के शराब बेचवाता है, स्कूल में पकड़ा जाता है, बोचा थाना में कांड दर्ज होता हो, भाजपा का जिला अध्यक्ष पकड़ा जाता है शराब के मामले में। हम लोग कहाँ हैं भाई? ये भाजपा बोलना क्या चाहती है? जहरीली शराब का तो व्यापार करने वाला भाजपा के ही लोग हैं, शासन तो नकेल कसी रही है।
क्या बिहार में शराब खुल जाएगा?
कहाँ से कहाँ चले गए आप लोग? ये ड्राई स्टेट है और ये स्टेट के अंदर शराब प्रतिबंध है, फिर भी फिर हम मुआवजा दे रहे हैं, मुआवजा दे रहे हैं जो संवेदना सरकार की उनके साथ है, क्योंकि उनकी बीवी और उनके बच्चे का कोई कसूर नहीं है।
मुआवजा भी देंगे, जेल से भी निकाल देंगे, फिर भी आप कह रहे हैं।
देखिए, हमको दोनों पक्ष को देखना होगा, लेकिन उसमें आपको बताना पड़ेगा कि शराब कहाँ से पिए।
तो जो मर्डर करता है उसको आप लोग पैसा देते हैं?
पूरी दुनिया को, पूरी दुनिया को आप एक बात जान लीजिए, मर्डर कर करके जब मर जाता है और गरीब रहता है तो उसके आश्रितों के लिए ही पैसा का इंतजामात है बिहार के अंदर में, मालूम है कि नहीं देश के अंदर में?
तो शराब खुलेगा?
बीस हजार रुपया देते हैं कि नहीं सीओ बीडीओ, पता है कि नहीं आप लोग को?
तो शराब खुलेगा?
आप लोग भाई, आप लोग को जो भाजपा बोल देता है उसी को आप लोग आइडियल मानते हैं क्या? वो कानून है भाजपा जी, ये देश का कोड़ है ना। आरएसएस, बजरंग दल, विश्व हिंदू परिषद इस समाज के लिए कोड़ है।
तो आरोप आप लोग पर है, कहा रहा, कहा यह जा रहा है कि आप पहले आप मुआवजा नहीं दे रहे थे, फिर अब देने लगे।
आरोप किस बात का? वो तो कह रहा है ना। अरे चिल्ला रहा था, सब लोग चिल्ला रहा था, वो तो सत्ता में थी भाजपा, वो कहाँ मुआवजा की मांग तो हम लोग कर रहे थे, हमारे एलाई पार्टनर जो लोग कह रहे थे, उसके बाद में वो चिल्लाने लगे, भाजपा भी ताकत था तो सत्ता में था तो काहे ना करवा दिए थे, बड़ा का हमारी जीत हो गया। भाजपा क्लास होता है क्या? भाजपा सब जो के फेरा में आप लोग पड़े हैं जी, तो कुछ तो कुछ बोलते रहता है।
तो क्या ये पहला कदम है शराबबंदी खत्म करने को लेकर?
शराब के कानून को सशक्त करने का ये और मजबूत एक तरह से इरादा है।
तब तो कोई भी मर, अगर पी के मर जाएगा तो उसके परिवार को तो पैसा दे मिल ही जाएगा, तो क्यों ही क्यों डरेगा?
बताना पड़ेगा ना कि शराबा कहाँ से पिए थे, और फिर शपथ भी लेना ना पड़ेगा कि हम शराब ना पिएंगे ना पीने देंगे। आपको नहीं जानकारी है सब, पढ़ लीजिए।
तो जो मर जाएगा तो कहाँ से शपथ लेगा?
और सब परिवार को पता ना है, आपके महलवा में जो शराबियन सब उसको पता नहीं कहाँ रोज जाके पीता है, सबको घर परिवार सबको पता चल जाता है। कहाँ है आपने भाई?
चलिए, तो हमारे साथ rjd के प्रवक्ता shakti singh yadav थे। एक तरीके से कहा जा रहा है कि बिहार में शराबबंदी कानून खत्म किया जाएगा और ये पहला कदम उठाया गया है। हालांकि देखना होगा कि आगे होता क्या है। एक तरफ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मुआवजा देने से इनकार किया था, लेकिन जिस प्रकार से उन्होंने अनाउंसमेंट किया है कि चार लाख जो लोग जहरीली शराब पीकर मरेंगे उनके परिवार को कुछ शर्तें रखी गई है। अब देखना है कि आगे क्या होता है। News4nation के साथ नमस्कार।